अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फ़हीम खान। नेशनल सेविंग की अपडेट, प्राइवेट बैंकों की अपडेट, बजट, सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह, पेंशन, ई ओ बी आई की अपडेट के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर है। रिक्वेस्ट आप लोग से यही है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि डेली बेसिस पे जो हम आप लोग के लिए वीडियोस बना रहे हैं, चाहे वो नेशनल सेविंग से रिलेटेड हो, प्राइवेट बैंकों से रिलेटेड हो, बजट हो, सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह हो, पेंशन हो, ई ओ बी आई हो, वीडियो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को मिले और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें। जनाब आज की जो हमारी वीडियो है वह पेंशन अकाउंट से रिलेटेड है। पेंशन अकाउंट डॉर्मेंट क्यों होते हैं और ये पेंशन अकाउंट अगर डॉर्मेंट हो जाते हैं तो उनको एक्टिवेट कैसे करवाया जाए। सबसे पहली सूरत क्या होती है जनाब कि आपका अकाउंट, पेंशन अकाउंट डॉर्मेंट क्यों मार्क होता है। अगर पेंशनर मार्च या सितंबर के महीने में लाइफ सर्टिफिकेट जमा नहीं करवाता है, किसी भी वजह से जो है वो डिले हो जाए और मार्च और सितंबर के महीने में लाइफ सर्टिफिकेट जमा नहीं करवाता है, तो जनाब बैंक के पास ये राइट होता है, उनके पास ये अथॉरिटी होती है कि उस अकाउंट को डॉर्मेंट मार्क करते। दूसरी सूरत क्या है जनाब, अकाउंट डॉर्मेंट क्यों होता है? दूसरी सूरत ये है कि जनाब अगर पेंशनर अपने पेंशन अकाउंट से छः महीने तक कोई पैसे नहीं निकलवाता है, ठीक है, छः महीने तक पेंशन, पेंशन आ तो रही है अकाउंट में, लेकिन पेंशनर उससे विड्रॉ नहीं कर रहा, कोई पैसे अकाउंट से नहीं निकलवा रहा है, तो इस सूरत में भी जनाब बैंक आपके अकाउंट को डॉर्मेंट मार्क कर देता है। रिपीट करता हूँ जनाब, अगर पेंशनर छः महीने तक अपने अकाउंट से पैसे नहीं निकलवाता है, ठीक है, पेंशन आ तो रही लेकिन वो निकलवा नहीं रहा है, छः महीने तक कुछ भी नहीं निकलवाया उसने, तो इस सूरत में भी जो है बैंक अकाउंट को डॉर्मेंट मार्क कर देता है। ये दूसरी सूरत है। अच्छा, जो तीसरी सूरत मैं बताने जा रहा हूँ वो सिर्फ पेंशनर्स अकाउंट के लिए नहीं, मतलब किसी, किसी का पेंशन अकाउंट हो या नॉर्मल अकाउंट हो, ठीक है, ये कंडीशन तमाम अकाउंट्स के लिए क्या है। वो क्या कंडीशन क्या है जनाब, अगर कोई अकाउंट पेंशनर्स अकाउंट हो या नॉर्मल अकाउंट हो, अगर कस्टमर हो या पेंशनर हो, ठीक है, अपने अकाउंट से एक साल तक ना कुछ पैसे निकलवाता है और ना ही जमा करवाता है, मतलब एक साल तक अकाउंट में ना कोई डेबिट की ट्रांजैक्शन होती है और ना ही क्रेडिट की ट्रांजैक्शन होती है, तो इस सूरत में भी जनाब बैंक उस अकाउंट को डॉर्मेंट मार्क कर देता है। कंडीशन ये कि कस्टमर हो या पेंशनर हो, उसके खुद ट्रांजैक्शन करना ज़रूरी है। मिसाल के तौर पर एक कस्टमर का अकाउंट है, सेविंग अकाउंट है, ठीक है, पेंशन अकाउंट है, ये कोई सा भी अकाउंट हो, सेविंग अकाउंट है, कुछ पैसे रखे हुए, पचास हज़ार रुपये रखे हुए, ठीक है। अब हर महीने उस अकाउंट में प्रॉफिट आ रहा है और प्रॉफिट पे टैक्स भी कट रहा है, मतलब जब प्रॉफिट आया तो अकाउंट क्रेडिट हो गया और जब टैक्स कटा तो अकाउंट डेबिट हो गया। तो हर महीने जो है बैंक ऑटोमेटिक जो है अकाउंट डेबिट और क्रेडिट कर रहा है। लेकिन अगर कस्टमर ने खुद एक साल तक जो है अकाउंट में से ना कुछ पैसे निकलवाया ना जमा करवाया, तो इस सूरत में जबकि हर महीने अकाउंट डेबिट भी हो रहा है क्रेडिट भी हो रहा है, क्योंकि हर महीने प्रॉफिट आ रहा है अकाउंट में और प्रॉफिट पे टैक्स कट रहा है तो डेबिट हो रहा है, मतलब डेबिट भी हो रहा है क्रेडिट भी हो रहा है, लेकिन चूंकि सिस्टम खुद कर रहा है, कस्टमर नहीं करवा रहा है, ठीक है, पूरे साल भर अकाउंट डेबिट हो रहा है क्रेडिट हो रहा है, लेकिन कंप्यूटर खुद कर रहा है, सिस्टम खुद कर रहा है, कस्टमर नहीं करवा रहा है। ऐसी सूरत में भी जो है अकाउंट डॉर्मेंट हो जाएगा। मतलब पूरा साल भर जो है अकाउंट डेबिट और क्रेडिट होता रहा, मतलब प्रॉफिट आता रहा उस पर टैक्स कटता रहा, प्रॉफिट आता रहा टैक्स कट रहा कटता रहा, डेबिट और क्रेडिट होता रहा, लेकिन कस्टमर ने खुद जो है अकाउंट में एक साल तक ना कोई डेबिट किया ना ही क्रेडिट किया, तो ऐसी सूरत में भी जो है वो अकाउंट डॉर्मेंट मार्क हो जाएगा, चाहे वो पेंशनर अकाउंट हो या फिर कस्टमर का नॉर्मल अकाउंट हो, saving account हो या फिर करंट अकाउंट हो। अच्छा, dormant account मसला क्या करता है, मतलब डिसएडवांटेज क्या है, dormant account से आप पैसे नहीं निकलवा सकते। मतलब एक करोड़ भी अकाउंट में रखा हुआ है और अकाउंट डॉर्मेंट मार्क हो गया है जनाब, तो उससे पैसे आप नहीं निकलवा सकते जब तक कि आप अकाउंट से डॉर्मेंसी रिमूव ना करवा दें। अब हम पेंशनर्स अकाउंट की तरफ वापस आते हैं। दो चीज़ें यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है। एक, आपको अपना अकाउंट ब्रांच जाके एक्टिवेट करवाना सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पहले ये चीज़ है, और दूसरे नंबर पे आपको अकाउंट ऑफिस को इन्फॉर्म करना है। तो सबसे पहले काम क्या करना है, आपने बैंक जाके ब्रांच जाके अपने अकाउंट को एक्टिवेट करवाना है। वो किस तरह होगा वो पहले सुन लें। आप अपनी ब्रांच का विज़िट करें, शनाख्ती कार्ड की कॉपी, वैलिड शनाख्ती कार्ड की कॉपी, ठीक है। अगर शनाख्ती कार्ड आपने बनने दिया हो, मतलब रिन्यूअल के लिए दिया हुआ है, तो फिर आप नादरे की स्लिप आपको देनी पड़ेगी, ठीक है। ब्रांच का अपनी विज़िट करें आप, सी एन आई सी की कॉपी साथ लेके जाएं, ओरिजिनल शनाख्ती कार्ड लाजमी लेके जाएगा और साथ साथ जो है लाइफ सर्टिफिकेट लेके जाइएगा और ब्रांच वाले को इन्फॉर्म कीजिएगा कि भाई ये ये वजह थी, इस वजह से जो है मैं मार्च या सितंबर के महीने में लाइफ सर्टिफिकेट जमा नहीं करवा सका, जिसकी वजह से जो है ना मेरा अकाउंट डॉर्मेंट मार्क हो गया, इसको एक्टिवेट कर दें, ठीक है। कुछ चीज़ें होती हैं जैसे ब्रांच अपना के वाई सी अपडेट कर रहा होता है या फिर फैट का अपडेट कर रहा होता है, वो ब्रांच अपने एंड पे कर लेगा, बहुत ज़्यादा होगा तो उस पर आपके साइन ले लेगा और आपके अकाउंट को एक्टिवेट कर देगा। तो सबसे पहले आपने ब्रांच जाना है, लाइफ सर्टिफिकेट जमा करवाना है, शनाख्ती कार्ड की कॉपी जमा करवानी है वहाँ पर, और जनाब ओरिजिनल शनाख्ती कार्ड दिखा देना है। जो डॉक्यूमेंट्स बैंक देगा, जैसे फैटका दिया या के वाई सी दिया या कुछ और डॉक्यूमेंट्स हैं जो उनको प्रोफाइल अपडेट करने के लिए आपको चाहिए होता है, वो आपको देगा, उसको पढ़ के साइन कर दीजिएगा, ठीक है। अपने अकाउंट को एक्टिवेट करवा लेगा। उसके बाद जब सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको नहीं भूलिएगा, कुछ भी हो इस प्रोसेस को नहीं भूलिएगा। जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट होगा उसी दिन आपने अपने अकाउंट में एक डेबिट की ट्रांजैक्शन करनी है और एक क्रेडिट की ट्रांजैक्शन करनी है। मतलब जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट हुआ, आप कैश काउंटर पे जाएं, डिपॉजिट स्लिप भरें, सौ रुपये हो या पाँच सौ रुपये जो हो, वो अकाउंट में आप जमा करवा दें, ठीक है? कैशियर को कैशियर के पास जाएँगे और कहेंगे मेरा अकाउंट एक्टिवेट डॉर्मेंट से एक्टिवेट हुआ है, ये सौ रुपये मेरे अकाउंट में जमा करवा दो या पाँच सौ रुपये अकाउंट में जमा करवा दो या हज़ार करवा दो, जो भी आपको सूटेबल लगे, ठीक है? और उसी वक्त आपने एक चेक काटना है कैश का और ये मुझे वापस कर दो मतलब मेरे अकाउंट से जो हज़ार रुपये मैंने डिपॉजिट करवाया, एक डेबिट वही मुझे वापस कर दो मतलब चेक भी हज़ार काट के देंगे ताकि कैशियर आपको वो हज़ार रुपये वापस कर दे, ठीक है? या क्या क्या करेंगे आप जनाब, हज़ार रुपये आपने कैश जमा करवाए या पाँच सौ रुपये कैश जमा करवाया और एटीएम पे गए आप और वहाँ से आपने जो है वो पाँच सौ या हज़ार रुपये कैश निकलवा ले। मतलब जिस दिन आपका अकाउंट एक्टिवेट होगा उसी दिन आपने एक डेबिट और एक क्रेडिट की ट्रांजैक्शन लाजमी करनी। सबसे आसान तरीका है कि कैश काउंटर पे जाएँ, सौ रुपये या पाँच सौ रुपये उसको दें और सौ या पाँच सौ रुपये जितनी अमाउंट आप जमा करवा रहे हो उतने का चेक काट दें, उसको बता दें भाई मेरा अकाउंट डॉर्मेंट से एक्टिवेट हुआ है, मुझे एक डेबिट और एक क्रेडिट की ट्रांजेक्शन करनी है। जो कैशियर होता है उसको सब पता होता है कि ये मसले आते हैं, ठीक है? वो रोज़ ही हैंडल कर रहा था dormant account को, ठीक है? वो ये नहीं कहेगा भाई सौ रुपये क्यों जमा करवा रहे हैं, सौ रुपये क्यों निकलवाए, उसने कोई ऑब्जेक्शन नहीं लगाना है। सौ रुपये हो, पाँच सौ हो, दो सौ रुपये हो, जनाब एक डेबिट और एक क्रेडिट की ट्रांजेक्शन आप कर सकते हैं, ठीक है? आप ये भी कर सकते हैं जनाब हज़ार रुपये जमा करवाए और पाँच सौ रुपये इसमें से निकलवा लिए, ठीक है? पाँच हज़ार जमा करवाए, हज़ार रुपये निकलवाए, ये भी कर सकते हैं। मतलब एक डेबिट और एक क्रेडिट करना लाजमी है। अगर आपने ऐसा नहीं किया, सिर्फ डिपॉजिट करवा दिया या फिर सिर्फ पैसे अकाउंट से निकलवा दिए, तो शाम के बाद मतलब एंड ऑफ डे ईओडी के बाद जो है आपका अकाउंट दोबारा डॉर्मेंट मार्क हो जाएगा और सारा प्रोसेस दोबारा से करवाना पड़ेगा। ये गलती आप नहीं कीजिएगा, ठीक है? ब्रांच जाके अपने अकाउंट एक्टिवेट करवाना है और उसी दिन एक एक डेबिट और एक क्रेडिट ट्रांजेक्शन करनी, मतलब अकाउंट में कुछ पैसे जमा करवाने हैं और कुछ निकलवाने हैं उसी दिन लाजमी, ठीक है? ये तो हो गया आपका अकाउंट activation, एक्टिवेट हो गया। अब नेक्स्ट प्रोसेस क्या है जनाब? नेक्स्ट प्रोसेस है आपका अकाउंट ऑफिस को इन्फॉर्म करना। अकाउंट एक्टिवेट होते साथ ही सबसे पहले आपने अकाउंट ऑफिस को इन्फॉर्म करना है, ठीक है, चाहे वो लेटर के थ्रू करें या किसी तरह करें। और डिपॉजिट स्लिप जो सबूत है कि आपका अकाउंट एक्टिवेट हो गया, ठीक है, डिपॉजिट स्लिप पे वो बैंक की स्टैम्प लगी होती है, कैशियर के साइन होते हैं, कैशियर की स्टैम्प होती है कि जनाब इस बंदे ने सौ या दो सौ या पाँच सौ रुपये जो है अकाउंट में जमा करवाया, ठीक है। तो कैश रिसीव की स्टैम्प होती है, वो कैशियर उसी वक्त लगाता है जब वो कैश रिसीव कर ले, अकाउंट को क्रेडिट कर दे, ठीक है। तो आपने अकाउंट ऑफिस को इन्फॉर्म करना है और साथ ही साथ डिपॉजिट स्लिप की कॉपी भी जमा करवा देंगे कि भाई मेरा अकाउंट एक्टिवेट भी हो गया है, आप मेरी पेंशन अब दोबारा भेजना शुरू कर दो। सबूत के तौर पे अकाउंट ऑफिस को सबूत के तौर पे आप डिपॉजिट स्लिप की कॉपी दे सकते हैं जिसमें ब्रांच के कैशियर की स्टैम्प मौजूद होती है कि कैश रिसीव्ड।
साथ ही साथ आप जो है वो अकाउंट ऑफिस को ये भी इन्फॉर्म कर दीजिएगा किन वजूहात की वजह से जो है वो अकाउंट डॉर्मेंट मार्क हो गया था, लाइफ सर्टिफिकेट आप क्यों जमा नहीं करवा सके थे, या क्या वजह थी कि जनाब आपने छः महीने तक अपने अकाउंट से जो आपकी पेंशन आई थी वो नहीं निकल आई। जो भी रीज़न हो आप वहाँ मेंशन कर देंगे, इतना बड़ा इशू नहीं होता अकाउंट ऑफिस पे, उनको बस इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है कि जनाब कि आपका अकाउंट एक्टिवेट हो गया, वो पेंशन भेजना शुरू कर देते हैं। अगर अकाउंट एक्टिवेट नहीं होगा और वो पेंशन भेजेंगे तो जनाब पेंशन दोबारा से रिवर्स हो जाएगी, मतलब बैंक वो जो पेंशन की अमाउंट है वो वापस कर देगा कि अकाउंट डॉर्मेंट है, कस्टमर को बोले, पेंशनर्स को बोले पहले अपना अकाउंट एक्टिवेट करवाए। अच्छा, नॉर्मल जो dormant account होता है उसका प्रोसेस भी तकरीबन सेम ही होता है, ठीक है। और उसके बाद एक अनक्लेम अकाउंट भी होता है। dormant account होने के बाद वो अनक्लेम अकाउंट हो जाता है और अनक्लेम अकाउंट के पैसे जो है वो स्टेट बैंक को चले जाते हैं। मैं एक दो दिन में या एक हफ्ते में एक वीडियो कंप्लीट बनाऊंगा dormant account पे, pension dormant account, normal dormant account और अनक्लेम अकाउंट क्या होते हैं। अगर किसी वजह से आपके अकाउंट में पचास लाख रुपए था, एक करोड़ रुपए था, ठीक है, और आप मुल्क से बाहर चले गए, मिडिल ईस्ट चले गए और दस साल या किसी वजह से यूके चले गए, अमेरिका चले गए और दस पंद्रह साल तक वापस नहीं आ सके मुल्क, और जब आप वापस आए तो पता ही चला कि जनाब आपके अकाउंट में जो एक लाख था या दस लाख था या पचास लाख था या एक करोड़ था, वो अकाउंट अब ज़ीरो हो चुका है, क्योंकि वो जो आपके पैसे थे वो स्टेट बैंक को बैंक ने दे दिए। तो वो जो वो उस, उस अकाउंट को कहते हैं अनक्लेम अकाउंट, जो दस साल के बाद होता है, ठीक है। तो अनक्लेम अकाउंट जो पैसे स्टेट बैंक को चले गए वो वापस किस तरह होंगे, अनक्लेम अकाउंट से आपका अकाउंट एक्टिव कैसे होगा, आपको आपके पैसे किस तरह वापस मिलेंगे। मैं दो चार दिन पा-, पाँच दिन में जो है एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं dormant account की कंप्लीट डिटेल्स दूंगा और अनक्लेम अकाउंट की कंप्लीट डिटेल्स दूंगा और किस तरह dormant account, अनक्लेम अकाउंट या किसी भी टाइप्स के अकाउंट हो उनको डॉर्मेंट से एक्टिवेट कैसे करवाना है और अनक्लेम से एक्टिवेट कैसे करवाना है, स्टेट बैंक से किस तरह पैसे वापस आएंगे। dormant account के जो पैसे होते हैं वो बैंक में ही मौजूद होते हैं, जो अनक्लेम अकाउंट के पैसे होते हैं वो बैंक उठा के स्टेट बैंक को दे देता है, ठीक है, ये फ़र्क होता है। बहरहाल dormant account नॉर्मली छः महीने एक साल बाद हो जाता है, ठीक है, और अनक्लेम अकाउंट एक साल दस साल बाद होता है, ठीक है। डॉर अनक्लेम अकाउंट दस साल बाद होता है, दस साल बाद बैंक पैसे उठा के स्टेट बैंक को दे देता है। बहरहाल वीडियो उम्मीद है आप लोगों को पसंद आई होगी। रिक्वेस्ट आप लोग से ही है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि डेली बेसिस पे जब आप लोग के लिए वीडियोस बना रहे हैं, चाहे वो नेशनल सेविंग से रिलेटेड हो, प्राइवेट बैंकों से रिलेटेड हो, बजट हो, सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह हो, पेंशन हो, ई ओ बी आई हो, वीडियो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को मिले और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।